सब्सक्राइब करें Hindustan News24 और सबसे पहले वीडियो देखने के लिए बेल आइकन ज़रूर।
भारत और वेस्टइंडीज के बीच आज जमैका में दूसरा टेस्ट मैच खेला जाएगा, लेकिन भारतीय टीम के स्टार बल्लेबाज Rohit sharma के फैंस के लिए बुरी खबर है। आपको बता दें कि कप्तान विराट कोहली ने पहले ही संकेत दे दिया है कि Rohit sharma को दूसरे टेस्ट मैच में नहीं शामिल किया जाएगा। दोस्तों, अगर आप भी Rohit sharma के फैन हैं तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अभ्यास मैच में शानदार अर्धशतकीय पारी खेलने वाले Rohit sharma को प्लेइंग 11 में नहीं शामिल करना समझ से परे है। इसके अलावा विकेटकीपर बल्लेबाज रिद्धिमान साहा को भी शायद दूसरे टेस्ट मैच में भी मौका नहीं मिलेगा, यानी Rishabh pant दूसरे टेस्ट मैच में बने रहेंगे। अगले महीने 15 सितंबर से दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ होने वाली टी ट्वेंटी सीरीज के लिए भी Rishabh pant को भारतीय टीम में शामिल किया गया है। हालांकि पहले टेस्ट मैच में Rishabh pant का प्रदर्शन कुछ खास नहीं रहा, लेकिन कयास लगाए जा रहे हैं कि Rishabh pant दूसरे टेस्ट मैच में तूफानी बल्लेबाजी का जलवा बिखेर सकते हैं। निश्चित तौर पर Rishabh pant की तूफानी बल्लेबाजी से वेस्टइंडीज टीम के गेंदबाज डरे हुए हैं। Rishabh pant टेस्ट क्रिकेट में भी वनडे और टी ट्वेंटी के अंदाज में बल्लेबाजी करते हैं। यही वजह है कि Rishabh pant बहुत कम समय में भारत के सबसे लोकप्रिय बल्लेबाज बन गए। Rishabh pant दुनिया के किसी भी गेंदबाजी आक्रमण की बखिया उधेड़ने की क्षमता रखते हैं। Rishabh pant के फैंस की तरफ से दावा यहां तक किया जा रहा है कि वह दोहरा शतक बना सकते हैं। Rishabh pant एक आक्रामक बल्लेबाज हैं जो मैदान पर टिक गए तो अकेले वेस्टइंडीज टीम के गेंदबाजों की धज्जियां उड़ा सकते हैं।